नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है बिकम Farming यूट्यूब चैनल में। किसान भाइयों, आज की जो हमारी वीडियो है, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि गन्ना बुआई करते समय आपको ऐसे कौन से दो स्प्रे करने हैं जिससे कि आपकी जो गन्ने की फसल है उसका जमाव बहुत ही अच्छा हो और आपकी फसल में किसी भी प्रकार की फंगस या कीटनाशक शुरुआती समय में बिल्कुल भी ना लगे और जमाव अच्छा होगा तो टिलरिंग भी अच्छी होगी। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले घंटी दबा लीजिए ताकि आपको खेती संबंधी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो किसान भाइयों, बात करते हैं कि गन्ना बुआई करते समय आपको ऐसी कौन सी दो स्प्रे करनी है। किसान भाई, जब भी हम गन्ने की बुआई करते हैं तो उस समय हम जो मुख्य रूप से खाद का प्रयोग करते हैं उसमें हम डीएपी या एनपीके का प्रयोग करते हैं, पोटास, यूरिया, इन चीज़ों का प्रयोग करते हैं। वहीं हम कीटनाशक और फंगिसाइड का भी प्रयोग करते हैं। कीटनाशक फंगिसाइड का इसलिए प्रयोग किया जाता है कि शुरुआती समय में ही जो हमारे बड्स होते हैं उसमें फंगस लगना चालू हो जाती है और फंगस जब लगती है और कीट का भी प्रकोप उसी समय चालू हो जाता है और शुरुआती समय में हमारे जो बड्स होते हैं गन्ने के उनको प्रभावित कर देता है। जमाव जो है हमें अच्छा नहीं मिलता और गन्ना अच्छा जमाव नहीं दे पाता। और जब भी गन्ने की बुआई करें सूखे खेत में बिल्कुल ना करें, नमी होनी चाहिए खेत में तभी आप गन्ने की बुआई करें। अब आपको जो स्प्रे करनी है उसमें मान लीजिए आप कोई भी कीटनाशक ले रहे हैं तो मान लीजिए रिजेंट का आप प्रयोग कर रहे हैं तो रिजेंट का आप छिड़काव करते हैं तो आप रिजेंट ले रहे हैं। और फंगिसाइड में मान लीजिए कोई भी आप फंगिसाइड ले रहे हैं, मान लीजिए सल्फर का प्रयोग कर रहे हैं, सल्फर ले रहे हैं तो आप सल्फर डाल रहे हैं और रिजेंट का प्रयोग कर रहे हैं। तो रिजेंट दो तरह की आती है, हम आपको बता देते हैं। एक रिजेंट आती है रिजेंट जी आर, एक रिजेंट अल्ट्रा आती है। रिजेंट जी आर में आपको जो फार्मूला मिलता है टेक्निकल वो होता है फिप्रोनिल जीरो पॉइंट थ्री प्रतिशत और जो रिजेंट अल्ट्रा होती है उसमें टेक्निकल होता है फिप्रोनिल जीरो पॉइंट सिक्स प्रतिशत। अब दोनों का जो फार्मूला एक बार फिर से बता देना कि zero point zero three percent G R में होता है और zero point zero six percent fipronil Regent ultra में होता है। ये फार्मूला जो टेक्निकल है उनके अंदर पाया जाता है। अब आपको यहाँ पे जो स्प्रे करनी दो चीज़ें लेनी है। नंबर एक लिसेंटा लेनी है और नंबर दो यूपीएल कंपनी का इंसल्फ गोल्ड नाम से आता है जिसमें आपको सल्फर 80 प्रतिशत डब्ल्यू मिलती है। अब ये दो चीज़ें ले लेनी है और लिसेंटा में आपको होता क्या क्या टेक्निकल मिलता है, इसमें आपको 40 प्रतिशत फिप्रोनिल और 40 प्रतिशत इमिडाक्लोप्रिड मिलता है। और जो यूपीएल कंपनी का इंसल्फ गोल्ड आता है इसमें आपको सल्फर 80 प्रतिशत डब्ल्यू मिलती है। अब इन दोनों को आपको लेकर इसकी स्प्रे करनी, स्प्रे कैसे करनी उससे पहले बता दे जाना, बता देना चाहेंगे ये वीडियो कोई स्पॉन्सर नहीं है, ना ही किसी कंपनी का प्रचार किया जा रहा। नाम इसलिए बता दिया जाता ताकि किसान भाइयों को खरीदने में आसानी हो जाए। अब लिसेंटा आपको 150 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। वहीं जो सल्फर 80 प्रतिशत डब्ल्यू एक किलो का पैकेट आता है, चार पैकेट आपको ये लेने हैं। 400 लीटर पानी में आप दोनों को, दोनों चीज़ों को आपको 400 लीटर पानी में मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद आपको करना क्या किसान भाइयों, अपनी जो कूण निकाले हुए हैं उसमें जो बड्स डाल रखे हैं उसके ऊपर आपको स्प्रे कर देनी है। स्प्रे आपको इतनी करनी कि जो आपके बड्स हैं पूरी तरह से भीग जाए, ये नहीं कि जल्दी जल्दी में आप स्प्रे करते भाग जाएं, पूरे उसके ऊपर स्प्रे कर देनी है। उसके बाद आप मिट्टी डालें। मिट्टी डालने से पहले आपको स्प्रे कर देनी। अब फंगीसाइड कीटनाशक की अगर आप इन दोनों चीज़ों की स्प्रे कर देंगे, क्योंकि जो सल्फर है वो फंगीसाइड है और जो लिसेंटा है वो कीटनाशक, इन दोनों की जब स्प्रे हो जाएगी शुरुआती समय में ही कीटों का प्रकोप होता है, फंगस भी शुरुआती समय में लगती है और कीटनाशक भी शुरुआती समय में। इन दोनों चीज़ों को शुरू में ही कंट्रोल कर लिया जाता है तो गन्ने का जमाव जो बहुत ही बेहतर, बहुत ही अच्छा होता है। तो किसान भाइयों, उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। धन्यवाद।